punjab congress के पूर्व प्रधान नवजोत सिंह सिद्धू की पत्नी डॉक्टर navjot kaur sidhu ने Patiala लोकसभा क्षेत्र से चुनाव लड़ने की इच्छा जताई। गौरतलब है कि डॉक्टर सिद्धू Patiala के शेरावाला गेट स्थित प्राचीन शिव मंदिर में महाशिवरात्रि के मौके पर रखे धार्मिक समागम में शनिवार रात शिरकत करने पहुंची थी। इस मौके पर कहा कि Patiala उनकी कर्मभूमि है और इसीलिए वो यहाँ के लोगों की सेवा करना चाहती हैं। डॉक्टर navjot kaur sidhu के इसी बयान से कयास लगाए जा रहे हैं कि वो दो हज़ार चौबीस में कांग्रेस के टिकट पर Patiala से चुनाव लड़ना चाहती हैं। फिलहाल Patiala से पूर्व मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह की पत्नी परनीत कौर सांसद हैं और हाल ही में कांग्रेस ने उन्हें सस्पेंड कर दिया था। माना भी जा रहा है कि अगले चुनाव में परनीत कौर बीजेपी की तरफ से चुनावी मैदान में उतर सकती हैं। अगर ऐसा होता है तो Patiala सीट से कांग्रेस डॉक्टर navjot kaur sidhu को टिकट देने का विचार कर सकती है। बता दें कि डॉक्टर सिद्धू ने Patiala के सरकारी मेडिकल कॉलेज से एम बी बी एस की डिग्री हासिल की। लंबे वक्त तक उन्होंने Patiala के सरकारी मॉडल टाउन डिस्पेंसरी में काम भी किया, लेकिन बाद में राजनीति के क्षेत्र में कदम रखने के लिए उन्होंने अपनी नौकरी से इस्तीफा दे दिया। सबसे अहम बात यह है कि कैप्टन अमरिंदर और नवजोत सिद्धू में हमेशा से सियासी अदावत रही। एक पार्टी में होने के बावजूद भी दोनों के बीच तकरार आम थी। दरअसल पूर्व क्रिकेटर नवजोत सिंह सिद्धू जनवरी दो हज़ार सत्रह में बीजेपी छोड़कर कांग्रेस में शामिल हुए और इसके बाद पंजाब ने उन्हें पर्यटन मंत्रालय मिला, लेकिन दोनों के बीच किसी न किसी मुद्दे पर हमेशा विवाद रहा। ऐसा माना जा रहा है कि कैप्टन अमरिंदर को मुख्यमंत्री की कुर्सी से हटाने में भी सिद्धू का अहम योगदान था।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए news twenty four.